मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप भी किसी स्त्री से प्यार करते हैं, किसी लड़की को पाना चाहते हैं, किसी शादीशुदा महिला को पाना चाहते हैं पूरी तन मन से, तो सिर्फ दो लवंग लेकर आज ये टोटका कर दीजिएगा। रात के समय सोते हुए करना है, सिर्फ दो मिनट का समय आपको देना है, सिर्फ दो मिनट का आपको समय देना है। रात को जब आप खाना पीना खाने के बाद में सोने जाते हैं, उसी समय सिर्फ दो मिनट का समय दे देना है और चमत्कार होगा कि अगले दिन से ही जब सोकर उठिएगा तो अगले दिन से ही वो स्त्री आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके हर बात को मानेगी, आप उसको जो बोलिएगा वह वही करेगी। यानी कि आज रात में यह टोटका कीजिएगा तो कल सुबह तक वह आपके वश में हो जाएगी, पूरी तन मन से आपसे प्यार करने लगेगी वह स्त्री। यदि आपके भी मन में चल रहा है कि किसी लड़की या शादीशुदा महिला को अपने वश में कर ले, अपने प्यार में बेचैन कर दे या किसी भी पुरुष को अपने वश में कर ले, तो आप सिर्फ दो लवंग लेकर के आज ही vashikaran टोटका कर दीजिएगा। इसमें ज़्यादा रिस्क नहीं है, इसमें ना रिस्क है और ना ही रुपया खर्चा करने की ज़रूरत है और ना ही किसी अन्य सामग्री की ज़रूरत है। बस सिर्फ दो लवंग आपको लेना है और घर बैठे आपको आसानी से कर देना है और चमत्कार होगा। इसी दो लवंग से आप किसी भी स्त्री को हासिल कर सकते हैं, उसके दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। ओ देखिएगा हमारे भक्तों कैसे हम vashikaran कर रहे हैं। जैसे जैसे हम बताएंगे वैसे वैसे आपको करना है। और मेरा दावा है कि इस vashikaran को सही से समझ लेते हैं और सही विधि से आप करते हैं, जिस भी स्त्री के लिए कीजिएगा, जिस भी स्त्री का नाम लेकर कीजिएगा, वह स्त्री 24 घंटे के भीतर में आपके वश में हो जाएगी, आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों कि कैसे आप अपना प्यार पा सकते हैं, कैसे अपनी लव समस्या को दूर कर सकते हैं, यानी कि बिछड़े दिलों को मिला सकते हैं, किसी भी लड़की को अपना बना सकते हैं। आइए बतलाते हैं। देखिएगा, सिर्फ दो लवंग आपको चाहिए और रात को सोते समय आपको यह vashikaran टोटका करना है। रात को सोते समय, रात को सोते समय सिर्फ दो मिनट का समय देना है और अगले दिन से ही वो स्त्री आपसे मोहब्बत करने लगेगी, बेपनाह मोहब्बत करने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। कैसे करना है, सिर्फ दो लवंग आप ले लीजिएगा और देखिएगा कि सब कोई खाना पीना खाकर सो गया है, उस समय आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। दो लवंग ले लीजिएगा, दिन में ही सुबह स्नान कर ले या दिन में कभी भी स्नान कर ले, और दो लवंग ले ले, दोनों लवंग को क्या करें, आपस में सटा दे और सटाने के बाद में अपने पॉकेट में या पर्स में इसको रख ले। बस रात के समय बस दो मिनट का समय देकर यह टोटका कर लीजिएगा। कैसे करना आइए बतलाते हैं। यदि आपको समझने में जहां भी दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप भी किसी को वश में करना चाहते हैं, हम कह रहे हैं, मेरा दिल कह रहा है, आपका दिल कह रहा है कि आप किसी से प्यार करते हैं, आप किसी लड़की को वश में करना चाहते हैं, किसी शादीशुदा महिला को वश में करना चाहते हैं, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी प्रकार की रिस्क है, ना ही किसी को कुछ खिलाने की ज़रूरत है, ना ही पिलाने की ज़रूरत है। बस दो लवंग आपको लेना है और रात को सोते समय यह vashikaran टोटका कर देना है। कैसे करना है आइए बतलाते हैं। जैसे ही आप इसको दिन में स्नान करके दो लवंग को एक साथ सटा करके अपने पर्स या पॉकेट में रख लीजिएगा, उसके बाद में रात के समय आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। जब सब कोई खाना पीना खाकर सो जाएगा, आपको करना क्या है, दो लवंग आपको पॉकेट या पर्स से निकालना है। निकालने के बाद में इसको क्या करना, अपने तकिए के नीचे रख लेना है, तकिए के नीचे रखना है और तकिए की तरफ मुंह घुमा करके बैठ जाना है। और अपने तकिए के ऊपर क्या करना है, सात बार इस प्रकार से मारना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार मारना है आपको, ठीक है ना। तकिए के नीचे लवंग है और तकिए के ऊपर आपको सात बार मारना है। उस स्त्री का नाम लेकर कैसे अब vashikaran टोटका करना है ताकि वो आपसे 24 घंटे के भीतर में मोहब्बत करने लगे, आइए बतलाते हैं। जैसे ही तकिए के ऊपर आप सात बार मार दीजिएगा इस प्रकार से, उसके बाद में उस स्त्री का नाम आपको अपने मन में लेना है और उसके घर के किसी एक व्यक्ति का नाम अपने मन में लेना है और उस स्त्री का घर या शहर जहाँ पे भी है उसका नाम ले लेना है। बस उसके बाद में आपको बोलना है, हुक्म करना है, तुमको दुहाई है अघोरी बाबा की, तुम हमसे प्यार करती हो, तुम मेरे वश में हो चुकी हो, तुम मेरे पास आ रही हो। ओम ह्रीम क्रीम ओम ह्रीम क्रीम श्रीम, ओम ह्रीम क्रीम श्रीम, बस इसी प्रकार से आपको सात बार बोलना है। उसके बाद में फिर से बोलना है उस स्त्री का नाम और उस उसके गांव का नाम और उसके घर के किसी एक व्यक्ति का नाम। उसके बाद में आप अपना नाम बोलकर फिर से बोले कि तुम मेरे वश में हो, तुम मेरे पास आ रही हो, तुमको दुहाई है अघोरी बाबा की। मेरे भक्त, मेरा दावा है कि जैसे ही आप ऐसे कर दीजिए, करीबन से पाँच से दस मिनट तक करना है आपको, और उसके बाद में सो जाना है और अगले दिन सुबह जल्दी उठना है और दोनों लवंग को वहाँ से बाहर निकालना है सूर्योदय होने से पहले। और आपको क्या करना है, दोनों लवंग को, एक लवंग को अपने गले में काले धागे में बांध ले या हथेली में बांध ले, और एक लवंग को आपको क्या करना है, उस स्त्री के सर पे या पीठ पे कहीं पे भी उसको देखिएगा कहीं से आ रही है जा रही है, बस उसके शरीर पे फेंक दीजिए। जैसे उसके शरीर से स्पर्श हो जाएगा, वह स्त्री 24 घंटा के भीतर में आपसे मोहब्बत करने लगेगी, एकदम बेचैन रहेगी आपसे मिलने के लिए, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके प्यार का उसके ऊपर भूत सवार हो जाएगा, वह स्त्री आपसे मोहब्बत खुद ब खुद करने लगेगी। यदि आपको समझने में जहां भी दिक्कत हुआ नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास।